हरे मटर और तीन अंडों के साथ मैंने आज बहुत कम तेल में एक बहुत ही हेल्दी सा नाश्टा तेयार किया जिसका नाम आप मुझे बताएंगे कुछ नाम नहीं सूच रहा तो वेलकम है आपका समस किचिन में हरे ताजे मटर आधा कप लिए हैं एक छोटा टुकड़ा तैयार कर लेंगे तो आज का स्पेशल थैंक्स आता है पाम जी शर्मा जी को सिंग अमर जीत सिंग जी को नागू रगुनाथन जी को आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे वीडियो देखने का और अप्रिशियेट करने का ऐसे हमें अपना प्यार देते रहें तो य और इसको चला लेंगे थोड़ी देर तो ये बढ़िया सा बहुत ही फलफी हमारा नाश्टा बन करके तैयार होगा इसी बीच आप वीडियो किस देश किस सिटी से देखना है अगर आप मुझे बताएंगे तो मुझे जानकर बहुत खुशी होगी और मैं आपको थैंक्स भी बोल पाऊंगी एक मैंने स्टील का कटोरा लिया है उसमें थोड़ा सा तेल डाल करके अच्छी तरह से इसको कोट कर देंगे तो तेल मुझे बहुत कम लग रहा था क्योंकि ये जो बैटर की टेंडेंसी है वो चिपकने की है तो थोड़ा समयने बॉटम में और तेल डाल दिया है जिससे य क्योंकि हम इसको स्टीम कोग करने जा रहे हैं अब ये जो बैटर तयार किया है इसको पूरा कपूरा इसी बॉल में ट्रांसफर कर दिया मैंने और एक कढ़ाई में पानी डाल करके रख दिया है उस पर एक जाली रखी है और इसको बलने देंगे साथ ही में इस कटोरे को भ जाएगा तो अभी 5-7 मिनट हुए है उबलते हुए चलिए देख लेते हैं तो अभी ये सेमी लिक्विट फॉर्म में है इसको और पकने देंगे 7-8 मिनट और तब तक यहां पर मैंने एक दूसरा पैन लिया है और इसमें एक टेबल स्पून चमच तेल डाला है बहुत थो इसकी प्यास इसको बारी कट करके लिया है इसको फ्राई करेंगे तो प्यास को सिर्फ रमें ट्रांसलूसेंट होने तक ही फ्राई करना है बहुत जादा पकाने की जरुवत नहीं है और अब इसके साथ ही मैंने यहां पर दो मीडियम साइज के टमाटर लिये थे उनको भी और टमाटर के साथ भी प्यास को पका लेंगे एक मिनट भूनने के बाद इसमें डाल देंगे एक चताई चमच हल्दी पाउडर आधा चमच कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर नमक आधा चमच से थोड़ा जादा और डाला है और अब इन सब चीजों को मिक्स करते हुए पक जिससे टमाटर प्यास अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए बस अब यहां पर हम चेक करेंगे आज को भी दीमा रखना है और इधर चेक कर लेते हैं कि यह जो हमने मटर का बैटर डाला था यह पका कि नहीं पका इसी बीच मैंने इसका जो होल था इसको ढाग दिया था मतलब अब फॉयल से कवर कर दिया था जिससे स्टीम बाहर ना जाए यह स्टार्टिंग में मुझे बताना था पर मैं भूल गई तो मैंने अभी दिखा दिया आपको और अब फोक टेस्ट करेंगे जिससे कि एकदम क्लीन आरास का मतलब यह अच्छे से पक चुका है बिल्कुल भ यह ठंडा हो जाए क्योंकि ठंडा अगर नहीं होगा तो फिर आसानी से नहीं निकलेगा और चेपके तूट सकता है तो नीचे से यह ठंडा हो रहा है आजकल वैसे भी ठंड है चीज़े जल्दी हो जाती है ठंडी और अब इसको हम पलेट कर देखेंगे तो यह देखें मटर और एकेक बनकर के तयार हो गया है कितना क्यूट लग रहा है कलर इटना बढ़िया है और इसको हम कट कर लेंगे तो जितने बढ़े या छोटे पी सबस करना चाहें उतना बढ़ा है इसको और यह देखें कितना बिल्कुल स्पॉंजी है और बिल्कुल क्रीमी स्वाइस का टेक्स्चर है तो बस यहां पर टमाटर और प्यास भी अब गल गए है अगर थोड़े बहुत चंक्स रह गए हैं तो उसको हम थोड़ा सा मैश करते हुए मिला देंगे और अब इसमें यह सारे पीसेस को डाल देंगे तो है ना यह कमाल का आइडिया बहुत ही जबरदस यह नाश्टा बन करके तैयार हुआ मेरी फैमली ने सब ने बहुत शौट सिखाया मेरी चोटी बेटी और उसको बहुत पसंद आती है नई नई चीज़े तो बस मिलाने के बाद इसको सिर्फ एक मिनट के लिए ढाक करके धीमी आज़ पर रख देंगे और पका लेंगे एक मिनट के बाद थोड़ा साहरा धनिया डाल देंगे मिक्स करेंगे हलके हाथों से चलाईएगा इसको क्योंकि यह बहुत सॉफ्ट है और बस मिलाने के बाद आप इसको गर्मा गर्म सर्फ करें किसी भी अचार या सॉस के साथ अपने पसंद के खाएं और मुझे इसके लिए एक बढ़िया सा नाम जरूर सजिस्ट करें क्योंकि मुझे पता है आप लोग बहुत क्रियेटिव हैं बहुत अच्छे अच्छे नाम सजिस्ट करते हैं तो बस एकते रहिए समस्किचन ऐसे मज़ेदार और बहुत आसाने से पीस क्लिए पर जाने से पहले इस रेसिपी को रेट जरूर करिए जिससे मुझे पता चलेगा आपकी पसंद और ना पसंद का और आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है तो ये काम जरूर किया करें देखते रहिए समस्किचन थांकियो सो मच